समाजवादी पार्टी ने चुनाव से पहले एक बड़ा दांव खेला है। अखिलेश यादव ने ऐलान किया कि उनकी सरकार बनी तो लोगों को 300 यूनिट फ्री बिजली मिलेगी। जो 300 यूनिट मुफ्त बिजली चाहते हैं उनके नाम रजिस्टर करने के लिए समाजवादी पार्टी का अभियान चलाएगी। अखिलेश यादव ने आरोप लगाया कि बीजेपी में आपराधिक आरोप वाले सबसे ज्यादा नेता हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उनकी पार्टी के नेताओं पर बीजेपी झूठे मुकदमे कर रही है।
समाजवादी पार्टी कल से इसका अभियान चलाने जा रही है कि 300 यूनिट जो लोग चाहते हैं उन्हें फ्री मिले, उनके लिए नाम रजिस्टर करने का काम, फॉर्म भरने का काम कल से इस अभियान को समाजवादी पार्टी शुरू कर रही है। इसीलिए मेरी अपील है, जिनके पास वर्तमान में घरेलू बिजली के कनेक्शन हैं, उनके बिजली के बिल में जो नाम लिख करके आता है वही नाम लिखवाएँ। जो अभी जानकारी मिली है, सबसे ज्यादा आपराधिक मामलों में कोई विधायक अगर विधानसभा में पहुँचे तो भारतीय जनता पार्टी ने पहुंचाए हैं। और हमने आपने खुलेआम देखा है सांसद विधायक में कितने, कितनी मार पिटाई हुई और वो भी गिने गए। रोक रोक करके टीवी के लोगों ने दिखाया कि देखिए गिनिए, 1 2 3 4, तो इनकी तो पार्टी की मान्यता पहले ही रद्द होने जानी चाहिए थी। समाजवादी पार्टी के ऊपर कई लोगों पर झूठे मुकदमे हैं और इतने झूठे मुकदमे हैं जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। हमारी पार्टी के कई नेताओं पर, पार्टी के वरिष्ठ नेताओं पर लगातार भारतीय जनता पार्टी की सरकार में झूठे मुकदमे लगाए गए। मैंने कई बार प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका उदाहरण दिया। समाजवादी पार्टी पे पिछले 5 साल में सबसे ज्यादा झूठे मुकदमे अगर किसी ने लगाए तो भारतीय जनता पार्टी ने लगाए और उसी में, उसी कड़ी में नाहिद हसन भी आते हैं।
वहीं बीजेपी ने अखिलेश के आरोपों को गलत ठहराया। संबित पात्रा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि sp ने दंगा भड़काने वाले नेताओं को टिकट दिया है। संबित पात्रा ने साथ ही कहा कि मुस्लिम नेताओं के बहाने कांग्रेस पर भी इस वक्त आरोप बनते हैं।
आप सभी जानते हैं कि कल से एक बहुत महत्वपूर्ण खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है और वो खबर घृणा को लेकर है। जिस प्रकार से कुछ राजनीतिक दल, चाहे वो कांग्रेस हो और चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, आपस में जिस प्रकार से एक कंपटीशन और एक प्रतिस्पर्धा चल रही है कि who will promote more hatred for the Hindus, हिंदुओं के खिलाफ ज्यादा घृणा कौन उगल सकता है और हिंदुओं के खिलाफ बोलने वालों को कौन सी पार्टी प्रश्रय दे सकती है, इस प्रकार का विषय, इस प्रकार का प्रतिस्पर्धा, कंपटीशन हम उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच में देख रहे हैं।